हेलो जी, मैं आपकी स्पाइसी कुक जस्सी आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक green chutney की रेसिपी, जिसको आप सिर्फ मेन कोर्स के साथ ही नहीं बल्कि आप अपने स्नैक्स के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। Let's get started. तो आइए जल्दी से देख लेते हैं इसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। इसके लिए हमें चाहिए पुदीना, थोड़ा सा अदरक, आ, हरे लहसुन, हरा लहसुन चाहिए हमें, ये हमने उसकी टेल्स ली हैं। उसके बाद हम लेंगे हरी मिर्च, दो नींबू और धनिया। अच्छा, धनिया जितना आप लोगे उससे आधा आपने पुदीना लेना है। ये लहसुन का आगे वाला वाइट वाला पार्ट है। काला नमक चाहिए हमको। हम लेंगे थोड़ी सी हींग और थोड़ा सा भुना हुआ जीरा। अब इसके बाद आ जाते हैं हमने इसको कैसे बनाना है। कुछ नहीं करना, जार में आप धनिया डाल दीजिए और उसके साथ आप अपना लहसुन डाल दीजिए। लहसुन के साथ आप अपना पुदीना जो आपने धोकर, अच्छा इनको सबको बहुत ही अच्छी तरह से वॉश करना है, चाहे वो हरी मिर्च हो, चाहे आपका लहसुन हो, चाहे पुदीना हो, सारी चीज़ों को अच्छे से इसको दो से चार बार कम से कम वॉश करना है। उसके बाद हमने इसमें जीरा डाल दिया, हमने इसमें हींग डाल दी और हम इसमें काला नमक डालेंगे। काला नमक थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे और इसमें नींबू डाल देंगे। नींबू साथ के साथ ही डालेंगे क्योंकि नींबू डालने से क्या होता है कि आपकी जो चटनी का कलर है वो कलर बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, बिल्कुल ग्रीन कलर आएगा। अब आपने ये देखा ये कितनी ग्रीन ग्रीन चटनी है। अब इसको हमने क्या करना है, अगर आपने स्नैक्स के साथ खानी है तो दो चम्मच दही लो, उसके बीच में एक चम्मच या दो चम्मच ही आप hari chutney मिलाओ और ये आप स्नैक्स के साथ एंजॉय कर सकते हो। और दूसरी वाली hari chutney को आप अपने मेन कोर्स में इंक्लूड कर सकते हो।
एंड I am sure ये चटनी आपके खाने का जायका दुगना कर देगी। ओके, बाय बाय, फिर मिलते हैं एक नई चटपटी सी स्पाइसी रेसिपी के साथ।